उडेयन के मानचीतर पर बिहार एक बार फिर से उभरने की तैयारी कर रहा है एक तरफ राज्य सरकार वर्शों बाद 20 सीटर विबान खरीदने जा रही है तो दूसरी तरफ सरकार ने बिहार में बदहाल पड़े 18 रनवे को फिर से सेवा योग्य बनाने की पहल शुरू कर दी है इस साल पेश होने वाले बजट में इसके लिए राजशी की विवस्था भी की जा सकती है बताया जा रहा है कि सरकार 18 पुराने एरपोर्ट की बरमत के साथ ही दो नए हेलिपैट का निर्मान भी इसी वित्तिय वर्ष में करने जा रही है हेलिपैट बनाने के साथ सरकार की ओर से हवाई अड़ा की सुरक्षा विवस्था भी बेहतर करने की योजना पर काम किया जा रहा है दरसल बिहार के साथ सबसे खास बात ये है कि बंध पड़े 18 एरपोर्ट राजिके विभिंग शित्रों में अवस्थित हैं ऐसे में इन एरपोर्ट के सुजारू होने पर कई जिलों में हवाई सिवा उपलब्ध हो पाएगी ये सब ही 18 एरपोर्ट बिहार सरकार के अधीन है लेकिन उनकी स्थिती ठीक नहीं है अतिक रमर से लेकर सुरक्षा कारणों से भी उनका उपयोग नहीं हो पा रहा है कई एरपोर्ट की हालत ऐसी हो चुकी है कि वहां रनवे तक अब नहीं बचे है ऐसे में अब सरकार वहां हेलिपैट बनाकर उनके इस्तिमाल की तयारी कर रही है इस संबध में भवन इर्मान विभाग के अभियंता प्रमुख राकेश कुमार ने स्थानीय मीडिया से बातचीत करते हुए कहा है कि 20 भवन प्रमंडल के कारेपाला कभी अंताओं को हवाई अड़ों के विकास कारे के लिए एस्टिमेट बनाने का इरदेश दे दिया गया है उन्हें जल्द से जल्द रिपोर्ट सौपने के लिए भी कह दिया गया है बहर में तीन एरपोर्ट आम लोगों के लिए हवाई सेवा उपलब्ध हैं जबकि परीब डेढ़ दरजन रनवे वर्षों से बंद पड़े हुए हैं बंद पड़े रनवे में से एक दो को छोड़ दें तो सभी आजादी के पहले बनाए गये थी आज की तारीख में केवल पटना गया और दरभंगा से विमान सिवा उबलब्ध हैं तो वही बहटा और पूर्णिया एरपोर्टों का उप्योग सेना कभी कभार करती हैं शेश एरपोर्ट या तो जानवरों का चारागाह बने हुए हैं या फिर गाड़ी सीखने का मैदान बना दिये गए राजसरकार ने जिन हमाई अड़ों की सूरत बदलने के लिए भवन निर्माण विभाग को जिमेदारी दी है उसमें भागलपूर, सुपावल, वेगुसराय, मुगेर, पूर्णिया, सहरसा, नालंदा, आरा, बगसर, मोतिहारी, कटिहार, मधुबनी, किशन गंज, रोहतास, सारण और वालमिकी नगर शामिल हैं भवन निर्माण विभाग के अभियंताओं को एस्टिमेट बनाने का निर्देश दे दिया गया है पूर्णिया एर्पोर्ट का भी निर्मान का मामला बीच में ही लटका हुआ है, जिस पर बार-बार सियासत भी होती है और कभी कभार तो बयानबाजी भी इस पर देखने को मिलती है, लेकिन फिलाल सबसे अच्छी खबर और बड़ी खबर बिहार के लोगों के लिए ये है कि अब सालों से बंद पड़े 18 ऐसे अर्पोर्ट हैं बिहार में, जिन्हें चालू करने की कवायत तेज की जा रही है और इस थिती में लाए जाने की कोशिश की जा रही है कि यहां से भी हवाई जहाज और हलिकप्टर उडान भर सकें अब ऐसे में देखना होगा कि सरकार ने जो पहल शुरू कर दी है उस पहल को कहां तक पहुँचाया जाता है और कितनी जल्दी बिहार के लोगों को बड़ी से बड़ी खुश खबरी मिलती है क्योंकि बिहार के लोगों का इंतजार है और सालों का इंतजार जब खत्म होगा तो बिहार के लोग वाकई सरकार के इस कारे को सराहेंगे भी बने रहें लाइफ सेटीज के साथ यदि अब तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कर लिजे ताकि हम आपको खबरों से अपडेट राख सकें